लेमरा न्यूज आज ही सब्सक्राइब करें लेमरा न्यूज और बेल आइकन दबाना मत भूलिएगा रविवार को जब मैं आपके सामने आया था मैंने कहा था कि अभी हम लोगों ने तै कि आए कि लॉकडाउन एज इस जारी रहेगा कोई रियायत नहीं दी जाएगी और 27 तारिख को हम लोग इस पे दुबारा निरने लेंगे कि लॉकडाउन को जारी इसमें कुछ रियायत दे एक साथ चेंदर्ख कार ने कुछ तरह की दुचाने खोलने का निरने लियायए उस केंद्र सरकार के आधेश को हम दिल्ली में भी लागू कर रहे है ये आधेश क्या है ये मैं आपकी जानकारी के लिए बता दूं जो एसेंशल सर्विसेज की दुचाने थी दवाई की दु दुकान, सब्जियों की, फ्रूट्स की दुकान, दूद की सर्विसेज, वो जो एसेंशल सर्विसेज हैं, वो तो जारी रहेंगे, उसको कोई छेड नेरा, वो एज़िट जारी रहेंगे, वो खुली रहेंगे, वो सप्लाई होती रहेंगे, इसके अलावा, कोई मार्केट न खुलेंगे लेकिन जो residential areas में इक्की दुकी दुकाने होती हैं, stand alone कोई दुकाने हैं, neighborhood की कोई दुकाने हैं, इक्की दुकी इस तरह की जो दुकाने हैं, उनको खोलने की इजाज़त केंदर सरकार ने दी है, उनकी दुकी दुकाने जो neighborhood में हैं, stand alone हैं, residential areas में हैं, उन दुकानों को जो केंदर सरकार ने इसाज़त दी हैं, वो दुकाने दिल्ली में भी खोली जाएंगी, मैं फिर से बता दू, कोई market ने खुलेंगे, कोई market complex ने खुलेंगे, कोई shopping malls ने खुलेंगे, लेकिन containment area में, वो भी ने खुलेगी, जो एक्की दुकी दुकाने में बात कर रहा हूं, containment area वो area है, जहां पर हम लोगों ने सक्ती की हुई है, seal किया हूँ उन areas को, जहां पर करोना के ज़्यादा cases निकल के आ रहे हैं, उन areas में किसी भी किसम के दुकान को खुलने के कोई इजाज़त नहीं रहेगी, इसके अलावा, अगला एक और हफ़ता, ये जो एक order आया है, प जो restrictions हैं, वो जारी रहेंगी, ये हमारे लिए बहुत कठिनाई का समय है, बड़ी कठिनाई से पिछले एक हफ़ते में, आप सब लोगों ने मेहनत करके करोना को पे काबू पाया है, हमें इसे जारी रखना है, किसी भी तरह से इसको अब आगे और बढ़ने नहीं देना, तीन मही तक पूरे देश में प्रधानमंत्री जी ने लॉकडाउन का एलान किया है, तीन मही के बाद केंदर सरकार इस पे क्या निरने लेती है, उस पे निर्भर करेगा कि हम दिल्ली के अंदर आगे इसको कैसे ले जाते हैं, केंदर सरकार के निरने के बाद हम लोग आगे के अपनी दिशा तैय करेंगे एक अच्छी खबर है कल मैंने बताय था आप लोगों को प्लाजमा से अच्छे नतीजे आ रहे हैं प्लाजमा के जो अभी तक ट्राइल्स किये गए उसके अच्छे नतीजे आ रहे हैं एक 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 मरीज के उपर मैं खुद नजर रख रहा हूँ कल एक मरीज थे एलन जेपी में जो की काफी उनकी नाजुक हालत थी और डॉक्टरों के हिसाब से वो सिंक करते जा रहे थे उनको प्लाजमा दिया गया और उनकी तब्यत में काफी अच्छा सुधार हुआ है आज सुबह तक काफी सुधार हुआ है उनकी तब्यत में मैं ड लेकिन उसको देखके हमारा उत्सा बड़ा है इस प्लाजमा थेरेपी को लेके कि इतने सीरियस मरीज भी ठीक हो सकते हैं इनसे मैं उमीद करता हूँ कि वो पूरी तरह से स्वस्थ होके अपने घर जाएंगे अभी तो आई सिउ महीं है और मैं एक-एक-एक हमारी कोशिश है कि कोई भी मरीज प्लाजमा का उसकी मौत नहीं होनी चाहिए किसी की भी मौत होती है तो बहुत दुख होता है हमारे डॉक्टर्स सभी अस्पतालों के डॉक्टर्स नर्सेज पूरी कोशिश करते हैं उन लोगों को बचाने की एक-एक-एक जान बचाने की पूरी कोशिश करते हैं हमारी कोशिश है कि किसी भी व्यक्ति की मौत नहीं होनी चाहिए एक-एक व्यक्ति से मैं personally उसकी ख़बर रख रहा हूं एक-एक मरीज की ख़बर रख रहा हूं जो मरीज ठीक होगे जा रहे हैं उन मरीजों को हम कह रहे हैं कि प्लाजमा डोनेट करो, एक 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 मरीज से मैं भी बात कर रहा हूँ, मेरी टीम भी बात कर रही है और उन्हें प्रुटसाहन देते हैं कि आप डोनेट कीजिए, मुझे बहुत खुशी है कि सब लोग आगे आके दूसरों की जान बचाना चाते हैं हर धर्म के लोग, चाहिए वो किसी भी धर्म के हो, किसी भी जातके हो, सब लोगों के मन में एक जजबा है कि मेरी जान बची, अब मैं किस तरह से दूसरों की जान बचा सकता हूँ, मेरे मन में एक विचार आ रहा था, मैं सोच रहा था कि कल को, अब जब मैं पिछले उसे लोगों को blood donate करने के लिए plasma donate करने के लिए इतना हम लोग उनको प्रुथसाहित कर रहे हैं तो मेरे मन में एक विचार आ रहा था कि कल को कोई patient मान लिजे हिंदू है और बहुत serious है हो सकता है उसको मसल्मान का plasma उसकी जान बचाए मान लिजे कोई patient मुसल्मान है बहुत serious है हो सकता है किसी हिंदू का plasma हिंदू के शरीर का plasma उसकी जान बचाए भगवान ने जब धर्ती बनाई थी तो उसने तो इंसान बनाए थे हर इंसान की दो आखें हैं एक जैसा शरीर है लाल रंग का खून है हमारे बीच में कोई दिवार पैदा नहीं की भगवान ने तो किसी किसम के ये धर्म वो धर्म हमारे बीच में किसी किसम की खाई पैदा नहीं की यह तो सब हम ही लोगों ने की हुई है करोना होता है तो सब को होता है करोना तो हिंदू को भी होता है और आपके शेरीर का प्लाजमा जब बचाता है, तो वो हिंदो का प्लाजमा भी दूसरे को बचाता है, मुसल्मान का प्लाजमा भी बचाता है, हिंदो का प्लाजमा मुसल्मान को भी बचाता है, मुसल्मान का प्लाजमा हिंदो को भी बचाता है, तो फिर ये दिवारे हम लो प्यार और महब्बत से काम करेंगे तो ये देश को कोई नहीं हरा सकता इस देश को इस देश के सामने पूरी दुनिया को जुकना पड़ेगा हमारा देश इतना अच्छा है और अगर हम बट गए हापस में लड़ते रहे तो फिर कोई उमीद नहीं बचती है तो मुझे लगता है ये इस से हमें ये सबक लेना चाहिए अगर आपके मन में कभी भी किसी कोई दुर्भावना आती है किसी दूसरे धर्म के वेक्ति के प्रती तो ये सोच लेना कि हो सकता है उसका प्लाजमा कल को आपके काम आए और आपके जिन्दगी बचाए थैंक यू